Hello everyone, welcome to Wifi Education. Wifi Education की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 200 बेस्ट Current Affairs के MCQs का पार्ट सेकंड, जिसमें हम 16 जुलाई से लेकर 31 जुलाई 2020 तक जितने भी इंपॉर्टेंट MCQs बनते होंगे Current Affairs के, उनको हम इस वीडियो के माध्यम से डिटेल में कवर करेंगे। ये है पार्ट सेकंड। इससे पार्ट पहले पार्ट फर्स्ट आया था, जिसमें हमने 1 से लेकर 15 जुलाई 2020 तक Current Affairs के मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs को कवर किया था डिटेल में। ये जो वीडियो सीरीज़ रहती है वो बाइलिंगुअल रहती है, यानी जो स्क्रीन की भाषा होगी वो इंग्लिश होगी और जो एक्सप्लेनेशन होगी वो हिंदी में होगी। आप अपने कंफर्ट के हिसाब से समझ सकते हो। अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हो तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल Wifi Education से डाउनलोड कर सकते हो। सो आप ज़्यादा विलंब ना करते हुए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ इंपॉर्टेंट डेज और थीम्स। सबसे पहला है 15 जुलाई को। 15 जुलाई को मनाया गया वर्ल्ड यूथ स्किल डे। इसका थीम है 2020 का skills for a resilient youth, skills for a resilient youth. 17 जुलाई को मनाया गया world day for international justice, world day for international justice 17 July. 18 जुलाई को मनाया गया इंटरनेशनल नेल्सन मंडेला डे। जो नेल्सन मंडेला थे ये साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट रह चुके हैं, फॉर्मर प्रेसिडेंट हैं साउथ अफ्रीका के नेल्सन मंडेला। इनका बर्थडे होता है 18 जुलाई को। इसी दिन मनाया जाता है international Nelson Mandela day. Next है space exploration day twenty of July. 20 जुलाई को ही मनाया जाता है international chess day. National mango day ये मनाया गया 22 जुलाई को। 26 जुलाई को मनाया जाता है international day for the conservation of the mangrove ecosystem, ये मनाया गया 26 जुलाई को। वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे ये 28 जुलाई को मनाया गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये आपको बिल्कुल याद रखना है, ये आपके एग्जाम में आता है वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे। इसका थीम है 2020 का hepatitis free future, hepatitis free future. World nature conservation day ये मनाया गया 28 जुलाई को। 29 जुलाई को मनाया गया इंटरनेशनल टाइगर डे, हर साल ही मनाया जाता है। अप्रॉक्सीमेटली 70% जो पॉपुलेशन है इंडिया की, अ, इंडिया में जो टाइगर्स हैं उनकी 70% जो पॉपुलेशन है पूरे विश्व की वो इंडिया में रहती है। यानी जो पूरे विश्व में जो टाइगर्स रहते हैं उनका 70% जो पॉपुलेशन है टाइगर्स का वो रहता है इंडिया में। रिसेंटली एक सर्वे कंडक्ट करवाया गया था, उसी में ये बताया गया है। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए जो मैक्सिमम स्टेट्स में हैं टाइगर्स वो कौन सी में है, ये है मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा टाइगर्स हैं, ये भी आप याद रखिए। World day against trafficking in persons ये मनाया गया 30 जुलाई को, thirtieth of July. Important appointments बताता हूँ मैं आपको। Doctor Vidhu P Nair, Vidhu P Nair जो हैं ये इंडिया के तुर्कमेनिस्तान के लिए नेक्स्ट एम्बेसडर होंगे। काफ़ी बारी आप वर्ड देखेंगे एम्बेसडर, काफ़ी बारी आप वर्ड देखेंगे हाई कमिश्नर, बात एक ही है, दोनों का जो अर्थ होता है वो होता है राजदूत। क्योंकि जो कॉमनवेल्थ देश होते हैं उनके लिए हम वर्ड यूज कर, यूज़ करते हैं हाई कमिश्नर, बाकी अदर कंट्रीज़ के लिए हम वर्ड यूज कर, यूज़ करते हैं एम्बेसडर। ये है विधु पी नायर, ये बने हैं इंडिया के एम्बेसडर तुर्कमेनिस्तान में। तुर्कमेनिस्तान जो है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो है इसके रिसेंटली ऑब्जर्वर स्टेटस मिला है तुर्कमेनिस्तान को। तुर्कमेनिस्तान जो है इसको रिसेंटली ऑब्जर्वर स्टेटस दिया गया है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में, ये आप याद रखें। नेक्स्ट है सीईओ बने हैं बीसीसीआई के। बीसीसीआई के जो न्यू सीईओ बने हैं वो बने हैं हेमंग अमीन, हेमंग अमीन। नेक्स्ट है जो एम्बेसडर बने हैं ब्रांड एम्बेसडर स्पोर्ट्स अड्डा के, वो बने हैं ब्रेट ली। ये ऑस्ट्रेलिया के एक फेमस क्रिकेटर हैं, ये हैं ब्रेट ली। इनको अपॉइंट किया गया है as the brand ambassador of Sports Adda. New chairman बने हैं एचसीएल टेक्नोलॉजी के रोशनी नदार मल्होत्रा। यहाँ पे आप इनकी पिक देख सकते हो, फोटो देख सकते हो। रोशनी नदार मल्होत्रा ये बने हैं एचसीएल कंपनी के new chairman. New MD and CEO बने हैं SBI cards and payment service के लिए अश्विनी कुमार तिवारी। अश्विनी कुमार तिवारी बनाया गया है इन्हें as the MD and CEO of SBI cards and payment service. जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है इसका जो हेडक्वार्टर है वो है मुंबई में, और इसके जो चेयरमैन है वो है रजनीश कुमार, रजनीश कुमार। एक जर्मन टेक्नोलॉजी है, इसके सैप पॉइंट हुए हैं recently president and managing director, ये बने हैं रिसेंटली कुलमीत बावा। ये इंडियन कॉन्टिनेंट के लिए बनाया गया है, इंडियन सब कॉन्टिनेंट के लिए ये बने हैं कुलमीत बावा। रमेश बाबू बोधू जो है इनको अपॉइंट किया गया है as the MD and CEO of Karur Vysya bank. Karur Vysya bank जो है इसका जो हेडक्वार्टर है वो है करूर में। करूर जो है ये सिटी है एक तमिलनाडु का, यहाँ पे हेडक्वार्टर है करूर वैश्य बैंक का। इसके एमडी एंड सीईओ बने हैं रमेश बाबू बोधू। न्यू चेयरमैन और एमडी अपॉइंट किया गया है एनएमएसडीसी के लिए, यानी नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन के लिए न्यू एमडी एंड चेयरमैन बने हैं सुमित देव, सुमित देव। रोज क्रिश्चियन ओसोका रेपोंडा ये बनी है first female prime minister of Gabon, first female of Gabon. P Praveen Siddharth जो हैं ये प्राइवेट सेक्रेटरी बने हैं प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद के। रामनाथ कोविंद हमारे देश के राष्ट्रपति हैं, प्रेसिडेंट हैं, इनके प्राइवेट सेक्रेटरी बने हैं पी प्रवीण सिद्धार्थ। अरुण कुमार जो हैं इनको अपॉइंट किया गया है as the vice chairman of International Union of Railways, यानी यूआईसी के वाइस चेयरमैन बने हैं अरुण कुमार। प्रकाश चंद्र कंदपाल इनको अपॉइंट किया गया है State Bank of India General Insurance Company के MD and CEO Prakash Chandra Kandpal. New CEO और डायरेक्टर बनाया गया है माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन नेटवर्क के, ये बने हैं आलोक मिश्रा, आलोक मिश्रा। न्यू चेयरमैन बनाया गया है technical advisory committee of the National Financial Reporting Authority NFRA के जो न्यू चेयरमैन बने हैं वो बने हैं R Narayan Swamy, R Narayan Swamy. Non executive chairman बने हैं बजाज फाइनेंस के Sanjeev Bajaj, Sanjeev Bajaj. New MD and CEO बनाया गया है Tata AIA life insurance limited के ऋषि श्रीवास्तव को, ऋषि श्रीवास्तव।
प्रथा प्रतिम सेन गुप्ता, इनको अपॉइंट किया गया है new MD of Indian Overseas Bank. Indian Overseas के न्यू मैनेजिंग डायरेक्टर बने हैं प्रथा प्रतिम सेन गुप्ता। राजेश भूषण जो है इनको अपॉइंट किया गया है as the new secretary of the ministry of health and family welfare, यानी मिनिस्ट्री जो है हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर की उसके न्यू सचिव बने हैं राजेश भूषण। हिचेम मिचिची ये बने हैं new prime minister of Tunisia. Tunisia के न्यू प्राइम मिनिस्टर बने हैं Hichem Mechichi. M A Hampiholi, M A Hampiholi जो हैं इनको अपॉइंट किया गया है as the commandant of Indian Naval Academy. Indian Naval Academy के जो न्यू कमांडेंट बने हैं वो बने हैं एम ए हम्पी होली। नेक्स्ट है वरुण श्रीधर, मोस्ट इंपॉर्टेंट, इनको अपॉइंट किया गया है न्यू सीईओ ऑफ पेटीएम, यानी पेटीएम जो मनी है उसके न्यू सीईओ बने हैं वरुण श्रीधर। एन शिवारमन जो है इनको अपॉइंट किया गया है as the MD and CEO of ICRA limited, यानी आईसीआरए लिमिटेड जो है इसके ग्रुप सीईओ और एमडी बने हैं एन शिवारमन। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ इंपॉर्टेंट बुक्स एंड ऑथर्स। सबसे पहले बुक लिखी गई है the end game. The end game book जो है इसको लिखा है हुसैन जैदी ने, फेमस ऑथर हुसैन जैदी। सूरज कदे मरदा नहीं, इस बुक को लिखा है बलदेव सिंह सदकनामा ने। बलदेव सिंह सदकनामा ये पंजाब के एक ऑथर हैं, इनके द्वारा एक बुक लिखी गई है सूरज कदे मरदा नहीं, ये बुक है बलदेव सिंह सदकनामा की। The spirit of cricket India, इस बुक को लिखा है रिसेंटली स्टीव वॉग ने। ये ऑस्ट्रेलियन, ऑस्ट्रेलिया के एक क्रिकेटर हैं जिनका नाम है स्टीव वॉग, इनके द्वारा बुक लिखी गया the spirit of cricket India. The pandemic century, इस बुक को लिखा है मार्क होनिगसबॉम ने। मार्क होनिगसबॉम ने एक बुक लिखी है the pandemic century. The Indian way strategies for an uncertain world, इस बुक को लिखा है एस जयशंकर ने। एस जयशंकर के द्वारा एक बुक लिखी गई है the India way strategies for an uncertain world. Quest for restoring financial stability in India, इस बुक को लिखा है विरल वी आचार्य ने। ये आरबीआई के पूर्व गवर्नर रह चुके हैं विरल आचार्य, सॉरी डेप्यूटी गवर्नर। इनके द्वारा एक बुक लिखी गई है quest for restoring financial stability in India. अब लौटते हैं हम MCQ फॉर्मेट में। भारत का कौन सा स्टेट है जिसके द्वारा two hundred sixth birth anniversary observe की गई है? नेपाल के एक पोइट थे आदि कवि भानुभक्त आचार्य, इनकी जो बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट की है वो की है सिक्किम ने। So answer is C Sikkim. Sikkim जो है ये भारत का पहला ऑर्गेनिक स्टेट है, ये भी आप याद रखें। सिक्किम की जो कैपिटल है वो है गंगटक और इसके जो सीएम है वो हैं प्रेम सिंह तमांग, इनको पीएस गोले भी बोला जाता है।
भारत का कौन सा आईआईटी इंस्टीट्यूशन है जिसके द्वारा smartphone operated handy ultraviolet disinfection helper यानी शुद्ध को रिसेंटली डेवलप किया है, जिसके माध्यम से कोविड फ्री बनाया जाएगा इन रूम्स को, यानी जो भी रूम्स होते हैं इनको कोविड फ्री बनाया जाएगा। इसको किसके द्वारा डेवलप किया गया है? इसको डेवलप किया है रिसेंटली आईआईटी कानपुर ने, आईआईटी कानपुर। नेक्स्ट देखिए, किसके द्वारा रिसीव किया गया है एक award, Karman award, international academy of astronautics के द्वारा ये अवार्ड दिया गया है। ये अवार्ड दिया गया है के सिवन को, डॉक्टर के सिवन, ये इसरो के चेयरमैन हैं के सिवन। इसरो का जो हेडक्वार्टर है वो है बेंगलुरु में। बेंगलुरु को स्पेस सिटी और साइंस सिटी भी बोलते हैं। इलाइट्स एक्सीलेंस अवार्ड 2020 का किस राज्य को दिया गया है? भारत के। ये भारत का राज्य है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ को एक अवार्ड दिया गया है elites excellence award. So answer is C Chhattisgarh. Chhattisgarh के जो सीएम है वो है भूपेश बघेल, भूपेश बघेल और गवर्नर है अनुसुईया उइके, अनुसुईया उइके। इसके अलावा आप ये भी याद रख सकते हो, जो छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट है इनके द्वारा एक स्कीम लॉन्च की गई है, गोधन न्याय योजना। गोधन न्याय योजना क्या है? इसमें जो भी गाय का जो गोबर होता है उसको दो रुपये प्रति किलो के हिसाब से परचेस किया जाएगा छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट के द्वारा, क्योंकि ये बनना चाहता है ऑर्गेनिक राज्य। ऑर्गेनिक राज्य बनाने के लिए इनका जो गाय का जो गोबर होता है सारा गवर्नमेंट परचेज करेगी दो रुपये प्रति किलो के हिसाब से। ये रिसेंटली लॉन्च की है स्कीम छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने, ये भी आप याद रखें। नेक्स्ट देखिए, एक अवार्ड दिया गया है, एक टाइटल दिया गया है मोहन भगन रत्ना दिस ईयर। ये किसे दिया गया है रिसेंटली? ये दिया गया है गुरबख्श सिंह को। गुरबख्श सिंह को एक टाइटल दिया गया है मोहन भगन रत्न दिस ईयर। कौन सा भारत का राज्य है, कौन सा देश है वर्ल्ड का, विश्व का, जिसके द्वारा कमर्शियल फार्मिंग जो है इसको अलाउ कर दिया गया है इंडेंजर्ड स्पीसीज। इंडेंजर्ड स्पीसीज वो होते हैं जिनके खत्म होने की संभावना बहुत ही ज़्यादा रहती है। इनकी जो कमर्शियल फार्मिंग है इसको अप्रूव कर दिया है। पहले इनके द्वारा इसको बैन किया गया था, अब इसको अलाउ कर दिया किया है। किस कंट्री ने किया है? ये किया है रिसेंटली म्यांमार गवर्नमेंट ने। म्यांमार गोल्ड इंडिया का ओनली गोल्डन टाइगर जो है जिसका नाम है काजी एक सौ छः एफ, ये कौन से भारत के कौन से नेशनल पार्क में रिसेंटली स्पॉट हुआ है, रिसेंटली देखा गया है? ये भारत का कौन सा नेशनल पार्क है? ये है काजीरंगा नेशनल पार्क का। काजीरंगा नेशनल पार्क जो है ये असम में लोकेटेड है। असम में मानस, ओरांग, ये डिब्रू सैखोवा, ये सभी नेशनल पार्क लोकेटेड हैं असम में। असम की कैपिटल है दिसपुर और सीएम हैं सर्बानंद सोनोवाल, सर्बानंद सोनोवाल और गवर्नर हैं जगदीश मुखी, जगदीश मुखी। चैन संतोखी जो हैं ये Indian origin former police chief हैं, ये न्यू प्रेसिडेंट बने हैं। किस देश के बने हैं रिसेंटली? ये बने हैं as a president of Suriname. Suriname के नेक्स्ट जो प्रेसिडेंट होंगे वो होंगे शैन संतोखी। ये भारत के ओरिजिनल पर्सन हैं, फॉर्मर पुलिस चीफ रह चुके हैं सूरीनाम के जो प्रेसिडेंट बनेंगे शैन संतोखी।
इंडिया का पहला केबल स्टेड रेलवे ब्रिज जो है जिसका नाम है अंजी खाद ब्रिज, इसको रिसेंटली कंस्ट्रक्ट किया गया है भारतीय रेलवे के द्वारा। किस स्टेट में किया गया है रिसेंटली? ये किया गया है जम्मू एंड कश्मीर में। जम्मू एंड कश्मीर में किया गया है ये ब्रिज जिसका नाम है अंजी खाद ब्रिज। ये इंडिया का पहला केबल स्टेड रेलवे ब्रिज होगा जिसको इनॉग्रेट किया है recently C option Jammu Kashmir के द्वारा। रिसेंटली जम्मू कश्मीर में जो डिफेंस मिनिस्टर हैं हमारे राजनाथ सिंह, इनके द्वारा छः जो ब्रिज हैं इनको भी रिसेंटली इनॉग्रेट किया गया है। ये हैं हमारे डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह, इनके द्वारा इसको इनॉग्रेट किया गया है इन छः ब्रिजेस को, ये भी आप याद रखें। इनकी जो कॉन्स्टिट्यूंसी है वो है लखनऊ, राजनाथ सिंह की। कौन सी रेलवे कोच फैक्ट्री है जिसके द्वारा पोस्ट कोविड कोच जो है इसको डेवलप किया गया है रिसेंटली? ये है पंजाब की railway coach factory Kapurthala. Kapurthala के द्वारा रिसेंटली पोस्ट कोविड कोच जो है कोरोना वायरस से लड़ने के लिए इसको डेवलप किया गया है recently Kapurthala railway coach factory के द्वारा। यहाँ पे आप देख सकते हो ये है post covid coach. Coal ministry जो है ये प्लान कर रही है, ये कौन सा पोर्टल है यानी जो माइनिंग पोर्टल है इसको किस वेबसाइट के साथ कनेक्ट किया जाएगा, लिंक किया जाएगा। ये कौन सी वेबसाइट है? ये वेबसाइट जो है वो है परिवेश। परिवेश जो है इस वेबसाइट के साथ लिंक किया जाएगा माइनिंग प्लान पोर्टल को। इंडिया और भूटान जो है इनके द्वारा एक न्यू ट्रेड रूट जो है वो ओपन किया गया है रिसेंटली। ये वेस्ट बंगाल का कौन सा प्लेस है जिसको कनेक्ट किया जाएगा पशाखा नाम के प्लेस के साथ, भूटान के साथ इसको कनेक्ट किया जाएगा। ये है वेस्ट बंगाल में जयगांव। जयगांव जो है ये लोकेटेड है अलीपुर द्वार जिले में। अलीपुर द्वार जिला जो है ये है वेस्ट बंगाल का। यहाँ से कनेक्ट किया जाएगा ट्रेड रूट जो है वो किया जाएगा पशाखा भूटान के साथ। कौन सा इंडियन है जिसको रिसेंटली दिया जाएगा एक award US India business council global leadership award? ये रिसेंटली किसको दिया गया है? रिसेंटली ये दिया गया है एन चंद्रशेखरन को। एन चंद्रशेखरन जो हैं इनको एक अवार्ड दिया गया है US India business council global leadership 2020 award. Right answer इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन एन चंद्रशेखरन। भारत का कौन सा यानी भारत की कौन सी स्टेट के पुलिस के द्वारा एक कैंपेन स्टार्ट किया गया है साइबर। साइबर नाम का जो कैंपेन है इसको रिसेंटली स्टार्ट किया है तेलंगाना पुलिस ने। Telangana police. First online Nishtha programme जो है इसको लॉन्च किया गया है भारत के कौन से राज्य के द्वारा लॉन्च किया गया है? इसको रिसेंटली इनॉग्रेट किया गया है आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा एक ऑनलाइन निष्ठा प्रोग्राम जो है वो लॉन्च किया है। आंध्र प्रदेश की जो कैपिटल है वो है अमरावती। इसके अलावा आप ये भी याद रख सकते हो जो निष्ठा है इसकी फुल फॉर्म भी आपसे पूछी जा सकती है। इसकी जो फुल फॉर्म है वो है national initiative for school and teachers holistic advancement programme. मैं रिपीट कर देता हूँ, national initiative for school and teachers holistic advancement programme, ये भी आप याद रखें।
The first trial container ship from Kolkata, यानी पहला जो ट्रायल कंटेनर शिप है इसको कोलकाता के, कोलकाता से रिसेंटली लॉन्च किया गया है, इसको फ्लैग ऑफ किया गया है। जो किसके साथ कनेक्ट करेगा, ये चट्टोग्राम पोर्ट के साथ फ्लैग ऑफ किया गया है, यानी किस सिटी के साथ इसको कनेक्ट किया जाएगा इस कंटेनर शिप के साथ, ये किया जाएगा अगरतला को। So answer is D Agartala. Agartala is the capital of Tripura और सीएम है बिप्लब कुमार देव त्रिपुरा के। कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है भारत की जिसके द्वारा one time settlement scheme launch की, की गई है? समाधान से विकास। समाधान से विकास इसको रिसेंटली लॉन्च किया है हरियाणा गवर्नमेंट ने। हरियाणा के जो सीएम है वो हैं मनोहर लाल खट्टर और जो गवर्नर है वो हैं सत्यदेव नारायण आर्य। सत्यदेव नारायण आर्य। जो हरियाणा जो गवर्नमेंट है जिन इनके द्वारा एक अपना जो खुद का फ्रेश वाटर लॉन्च किया गया है, इसका नाम इन्होंने रखा है हरियाणा फ्रेश। हरियाणा फ्रेश, ये भी आप याद रखें। इसके अलावा आप ये भी याद रख सकते हो हरियाणा गवर्नमेंट जो है इनके द्वारा रिसेंटली एक ई सचिवालय पोर्टल भी लॉन्च किया गया है। ये भी लॉन्च किया है जुलाई 2020 में ई सचिवालय पोर्टल। नूर वाली महसूद जो हैं इनको ग्लोबल टेररिस्ट का दर्जा दिया गया है। ये किस टेरर ग्रुप से बिलोंग करते हैं? ये बिलोंग करते हैं Tehreek e Taliban Pakistan. So answer is C, Tehreek e Taliban Pakistan. कौन सी वुमेन है जिनको अपॉइंट किया गया है, यानी हिस्ट्री क्रिएट की है, यूएस नेवी में पहली black female tactical fighter pilot बनी है, इनका नाम क्या है? इनका नाम है मेडलाइन स्विगल। मेडलाइन स्विगल को अपॉइंट किया गया है as the US Navy's first black female tactical fighter pilot. Madeline Siegel, very very important question. PM Svanidhi app जो है इसको रिसेंटली लॉन्च किया गया है। इसको इसमें इस, इस स्कीम में माइक्रो क्रेडिट प्रोवाइड किया जाएगा, फैसिलिटी प्रोवाइड की जाएगी डोर स्टेप पर। किस चीज़ के रिलेटेड प्रोवाइड की जाएगी? ये की जाएगी स्ट्रीट वेंडर्स को, यानी स्ट्रीट वेंडर्स जो होते हैं इनको माइक्रो फाइनेंस क्रेडिट प्रोवाइड किया जाएगा इस पीएम स्वनिधि ऐप के माध्यम से। इसके अलावा आप ये भी याद रख सकते हो पीएम स्वनिधि स्कीम जो है इसको लॉन्च किया गया था स्ट्रीट वेंडर्स को दस हज़ार का लोन प्रोवाइड करने के लिए। अगर ये टाइम पर इस लोन को झुका देते हैं यानी वापस कर देते हैं, रिटर्न कर देते हैं, तो इनको दुगना यानी बीस हज़ार रुपये का लोन प्रोवाइड किया जाएगा बिना किसी गारंटी के। इसके अलावा आप ये भी याद रख सकते हो पीएम स्वनिधि स्कीम जो है इसको सबसे ज़्यादा जो बेस्ट इंप्लीमेंट किया था वो किया था मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने, मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने, ये भी आप याद रख सकते हो। रेलवे बोर्ड जो है इनके द्वारा अनाउंस किया गया है ये सारी की सारी जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं इनकी जो कैपिटल्स हैं इनको कनेक्ट किया जाएगा। इस इन जो कैपिटल्स को कनेक्ट किया जाएगा किस साल तक किया जाएगा? ये किया जाएगा 2023 तक का, 2023 तक। इसको रिसेंटली अनाउंस किया है रेलवे बोर्ड के जो चेयरमैन है वो हैं विनोद कुमार यादव, इनके द्वारा इसको रिसेंटली इनॉग्रेट किया गया है, इसको अनाउंस किया गया है कि जो सारी की सारी जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं इनकी जो राजधानियां हैं, कैपिटल हैं, इनको कनेक्ट किया जाएगा 2023 तक। यह है विनोद कुमार यादव जिनके द्वारा इसको अनाउंस किया गया है। रेलवे के जो मिनिस्टर हैं वो हैं पीयूष गोयल, पीयूष गोयल।
केवीआईसी जो है इनके द्वारा पहला फुटवियर ट्रेनिंग सेंटर जो है वो ओपन किया गया है। ये कौन सी सिटी में किया गया है रिसेंटली? ये किया गया है दिल्ली में। So answer is B Delhi. इसके अलावा आप ये भी याद रखिए जो केवीआईसी है इनके द्वारा रिसेंटली एक पटोला साड़ी को प्रमोट करने के लिए एक सिल्क प्रोसेसिंग प्लांट लगाया गया था। ये लगाया गया था सुरेंद्र नगर जिले में जो लोकेटेड है गुजरात में। गुजरात में पटोला साड़ी को प्रमोट करने के लिए recently Khadi and village industries corporation के द्वारा, कंपटीशन के द्वारा एक सिल्क प्रोसेसिंग प्लांट लगाया गया था। ये लगाया गया था सुरेंद्र नगर जिले में जो लोकेटेड है गुजरात में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तेईस नंबर क्वेश्चन। तमिलनाडु गवर्नमेंट जो है इनके द्वारा अनाउंस किया गया है ये टर्मेरिक रिसर्च इंस्टीट्यूट को सेटअप करेंगे। कौन से जिले में करेंगे? तमिलनाडु के। ये जो जिला है वो कौन सा है? ये है एरोड। एरोड जिला है। जो जगह का प्लेस है वो है वो है मोदाकुरिची। मोदाकुरिची नाम की जगह जगह के ऊपर ये टर्मेरिक रिसर्च इंस्टीट्यूट बनाया जाएगा तमिलनाडु के गवर्नमेंट के द्वारा रिसेंटली अनाउंस किया गया है। ये लोकेटेड है एरोड जिले में, एरोड। नेक्स्ट देखिए, कौन सी हाउसिंग फाइनेंस कंपनी है जिसके द्वारा ई होम लोन जो कस्टमर्स के लिए रिसेंटली लॉन्च किया गया है? ये कौन सी माइक्रो फाइनेंस कंपनी है जिसके द्वारा ये स्कीम स्टार्ट की गई है? इसको रिसेंटली स्टार्ट किया है बजाज कंपनी ने। So answer is C Bajaj. Youngest ever recipient कौन बनी है रिसेंटली जिनके द्वारा ऑनरेरी डिग्री रिसीव की गई है? यूनिवर्सिटी ऑफ मैनचेस्टर के द्वारा ये दी गई है ये डिग्री। ये किसे दी गई है ये डिग्री? ये दी गई है मार्कस रैशफोर्ड को। मार्कस रैशफोर्ड की जो उम्र है वो है बाईस साल। बाईस साल इनकी उम्र है। ये यंगेस्ट एवर रिसिपिएंट बनी है ऑनरेरी डिग्री रिसीव करने वाली यूनिवर्सिटी ऑफ मैनचेस्टर के द्वारा ये ये डिग्री दी गई है। ये है मार्कस रैशफोर्ड, इनकी उम्र है बाईस साल। ये फुटबॉल प्लेयर हैं। कहाँ से हैं? ये हैं इंग्लैंड से। इंग्लैंड के फुटबॉल प्लेयर हैं मार्कस रैशफोर्ड। कौन सा एंड्रॉयड मालवेयर है जिसके द्वारा रिसेंटली डाटा चुराने की कोशिश की गई है? पासवर्ड वगैरह जो है तीन सौ सैंतीस एप्लीकेशन जो है इनका जो डाटा है वो चोरी करने की कोशिश की है इस एंड्रॉयड मालवेयर ने। इसका नाम क्या है? इसका नाम है ब्लैक रॉक। Black rock. इसके अलावा आप ये भी याद रखिए इस ब्लैक रॉक मालवेयर के द्वारा जो अमेज़ॉन होता है, Amazon Amazon company, Facebook, Gmail और टिंडर, इनका जो पासवर्ड और ईमेल है उसको चुराने की कोशिश की है। मेनली चार ये ऐप हैं जिनका नाम है अमेज़ॉन, फेसबुक, जीमेल और टिंडर। ये भी आप याद रखें। किसके द्वारा जीती गई है formula one Hungarian grand prix championship 2020 की? हंगेरियन ग्रैंड प्रिक्स चैंपियनशिप जी हुई थी रिसेंटली, इसको जीता है लेविस हैमिल्टन ने। ये एक ब्रिटिश पर्सन है लेविस हैमिल्टन, इनके द्वारा जीती गई है formula one Hungarian grand prix championship. इनकी जो कार का नाम है वो भी आपसे पूछा जा सकता है। ये कार चलाते हैं मर्सिडीज कार। मर्सिडीज कार के ड्राइवर हैं लेविस हैमिल्टन।
किसके द्वारा रिसीव किया गया है नेल्सन मंडेला प्राइज रिसेंटली 2020 का? ये किसे मिला है? ये दो लोगों को मिला है, एक तो है मोरिसाना क्वेट, एक है मैरियाना विर्दी ओनियस। इन दोनों को दिया गया है, यानी इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है हमारा वो है C option, both A and B. इन दोनों को ये अवार्ड दिया गया है नेल्सन मंडेला प्राइज 2020 का। जो मोरिसाना क्वेटे हैं ये बिलोंग करते हैं गिनी से, गिनी देश से बिलोंग करते हैं। जो मैरियाना वार्दियोनिस हैं ये बिलोंग करते हैं ग्रीस कंट्री से। ग्रीस की जो कैपिटल है वो है एथेंस, ये है ग्रीस में, ग्रीस से बिलोंग करते हैं। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए ये जो नेल्सन मंडेला प्राइज़ दिया गया है वो किसके द्वारा दिया गया है? ये दिया गया है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के चीफ जिनका नाम है तिजानी मोहम्मद बांदे, तिजानी मोहम्मद बांदे, इनके द्वारा ये अवार्ड दिया गया है इन दोनों पर्सन्स को। International centre for automotive technology जो है इनके द्वारा ई पोर्टल लॉन्च किया गया है एक। इस पोर्टल का जो ई पोर्टल का नाम है इलेक्ट्रॉनिक पोर्टल, इसका नाम क्या है? इस पोर्टल का नाम है एस्पायर पोर्टल। एस्पायर पोर्टल अगर आपसे पूछा है इसकी फुल फॉर्म आप ये भी याद रख सकते हो, automotive solutions portal for industry research and education, automotive solutions portal for industry research and education. Bharat का कौन सा राज्य है जिसके द्वारा नवीन रोजगार छतरी योजना लॉन्च की गई है ऑल राउंड डेवलपमेंट के लिए शेड्यूल्ड कास्टर्स के लिए? ये किस राज्य के द्वारा लॉन्च की गई है? इसको रिसेंटली लॉन्च किया है यूपी गवर्नमेंट ने। यूपी गवर्नमेंट के द्वारा रिसेंटली एक मिशन वृक्षारोपण भी रिसेंटली लॉन्च किया गया था। ये किया गया था कुकराल नाम की जगह से, यानी कुकराल जो जंगल हैं ये लोकेटेड लखनऊ में, यहाँ से मिशन वृक्षारोपण लॉन्च किया गया था यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ के द्वारा। ये भी आप याद रखें। नेक्स्ट है कौन सा कंट्री है जिसके द्वारा होस्ट किया जाएगा यानी प्रिजाइड किया जाएगा third G twenty finance ministers की जो मीटिंग होगी और सेंट्रल बैंक गवर्नर्स की जो मीटिंग होगी, इसको प्रिजाइड कौन सा देश करेगा? इसको प्रिजाइड करेगा Saudi Arabia. So answer is C, Saudi Arabia. कौन सा पेमेंट ऐप है जिसके द्वारा इंडिया का पहला नंबरलेस कार्ड लॉन्च किया गया है रिसेंटली? इसको रिसेंटली लॉन्च किया है फैमपे ने। फैमपे के द्वारा रिसेंटली इंडिया का पहला नंबरलेस कार्ड लॉन्च किया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो इसकी पिक जो है नंबरलेस कार्ड, इसके माध्यम से आप अपने जो पैसे हैं वो पे कर सकते हो। इसका जो पूरा का पूरा डाटा होगा वो एक मोबाइल ऐप में होगा जिसका नाम है फैमपे। इस ऐप के माध्यम से आप किसी से भी पैसे रिसीव कर सकते हो, पे कर सकते हो। फुल्ली सिक्योर ऐप है, इसका, इसको रिसेंटली लॉन्च किया है फैमपे ने। नासा के द्वारा कोलैबोरेट किया गया है कौन सी स्पेस एजेंसी के द्वारा साथ किया गया है सोलर ऑर्बिटर मिशन के लिए? ये रिसेंटली किया गया है ई एस ए के लिए, यानी यूरोपियन स्पेस एजेंसी के साथ नासा के द्वारा कोलैबोरेट किया गया है रिसेंटली। ये कंडक्ट करेंगे solar orbiter mission. So answer is B, E S A, European space agency. अगर आपसे पूछा जाए जो नासा है इसके जो चीफ हैं उनका नाम क्या है? ये हैं जिम ब्राइडनस्टाइन। जिम ब्राइडनस्टाइन, ये स्पेस एजेंसी है यूएसए की नासा।
Lourdes Roman Catholic shrine organised world's first ever e pilgrimage. Lourdes Roman Catholic जो है श्राइन, ये वर्ल्ड का पहला ई पिलग्रिमेज जो है वो डिक्लेयर हुआ है, ऑर्गेनाइज हुआ है रिसेंटली। ये श्राइन जो है वो कौन से देश में लोकेटेड है जिसको रिसेंटली इनॉग्रेट किया गया है? ये लोकेटेड है फ्रांस में, फ्रांस में लोकेटेड है। रिसेंटली इसको इनॉग्रेट किया गया है, ऑर्गेनाइज किया गया है फ्रांस में। So answer is C France. France की जो कैपिटल है वो है पेरिस और फ्रांस के जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो हैं Emmanuel Macron, Emmanuel Macron. Next question देखिए, पैंतीस नंबर क्वेश्चन, किसके द्वारा एक अवार्ड जीता गया है Jagjivan Ram innovative farmer award? इसको दिया है रिसेंटली आईसीएआर ने, यानी Indian Council of Agricultural Research. इस अवार्ड को दिया गया है। ये किसे मिला है रिसेंटली? ये मिला है पुरुषोत्तमन को। सो आंसर is a, Purushothaman को एक अवार्ड दिया गया है Jagjivan Ram innovative farmer award, इसको दिया है आईसीएआर ने recently. So answer is A Purushothaman. किस गवर्नमेंट के द्वारा रिसेंटली लॉन्च किया गया है मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना, यानी मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना जो है इसको रिसेंटली किस यूटी या स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है? इसको रिसेंटली लॉन्च किया है दिल्ली गवर्नमेंट ने। दिल्ली गवर्नमेंट में पहला जो ई प्लाज्मा बैंक जो है वो लगाया गया था, यानी भारत का पहला प्लाज्मा बैंक जो है वो भी लगाया गया था दिल्ली में। सेकंड लगाया गया था तमिलनाडु में, थर्ड लगाया था हरियाणा के पंचकुला में। ये लगा था दिल्ली में पहला, ये भी आप याद रखिए। हरियाणा के जो सीएम हैं वो हैं अरविंद केजरीवाल, अरविंद केजरीवाल और गवर्नर हैं Anil Baijal, Anil Baijal. Union food minister जो है हमारे food processing minister Harsimrat Kaur Badal, इनके द्वारा जोरम मेगा फूड जो है पार्क, इसको रिसेंटली इनॉग्रेट किया गया है। ये भारत के कौन से राज्य में किया गया है? ये किया गया है मिजोरम में। So answer is C Mizoram. Mizoram की जो कैपिटल है वो है ऐजवाल और सीएम है जोरमथंगा, जोरमथंगा। नेक्स्ट देखिए, मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी जो है इनके द्वारा एक इनिशिएटिव लॉन्च किया गया है जिसके माध्यम से साइको सोशल जो है सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे ये स्टूडेंट्स को। इस इनिशिएटिव का जो नाम रखा है वो क्या रखा है? इस इनिशिएटिव का नाम रखा है मनोदर्पण, मनोदर्पण, ये भी आप याद रखिए, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इंडिया के जो एचआरडी मिनिस्टर हैं वो है रमेश पोखरियाल निशंक, रमेश पोखरियाल निशंक। यूएई ने रिसेंटली सक्सेसफुली लॉन्च किया है होप प्रोब और अल अमाल मार्स मिशन, यानी मार्स का एक मिशन लॉन्च किया है यूएई के द्वारा। ये पहला अरब कंट्री बना है जिसके द्वारा मार्स के लिए एक मिशन लॉन्च किया गया है जिसका नाम है होप प्रोब। ये कौन से स्पेस सेंटर से लॉन्च किया गया है, यानी कौन से देश के स्पेस सेंटर से इसको लॉन्च किया गया है? इसको लॉन्च किया गया है जापान के स्पेस सेंटर जिसका नाम है Tanegashima space centre. Tanegashima space centre जो है यहाँ से इसको लॉन्च किया गया है। ये है यूएई का पहला होप प्रोब मिशन मार्स के लिए। So answer is B Japan. Japan का आप ये भी याद रखिए स्पेस सेंटर का नाम तेनेगशिमा, तेनेगशिमा, ये याद रखिए।
कौन सा देश है जिसके द्वारा पहला पब्लिक इलेक्ट्रिक व्हीकल जो है वो कहाँ पे लगाया गया है, यानी भारत के कौन कौन से स्टेट यूटी में लगाया गया है पहला public electric vehicle charging plaza? इसको रिसेंटली लगाया गया है न्यू दिल्ली में। सोन सीरीज ए न्यू दिल्ली। इसके अलावा आप ये भी याद रखिए, इनके द्वारा एक ऐप लॉन्च किया गया था जॉब प्रोवाइड करने के लिए, रोजगार बाजार। रोजगार बाजार का एक नाम का पोर्टल लॉन्च किया गया था रिसेंटली, ये लॉन्च किया था दिल्ली गवर्नमेंट ने और इसको लॉन्च किया गया था रिसेंटली। आप सभी को पता होगा रोजगार बाजार, क्योंकि कोविड उन्नीस की सिचुएशन है, क्योंकि सारे जो माइग्रेंट लेबरर्स हैं वो वापस जा रहे हैं, इसीलिए इनके द्वारा एक पोर्टल लॉन्च किया गया था रोजगार बाजार। इसके अलावा जो दिल्ली की जो गवर्नमेंट है इनके द्वारा रिसेंटली मिशन वृक्षारोपण लॉन्च किया गया था। ये लॉन्च किया गया था वृक्षारोपण अभियान, इसको लॉन्च किया था हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह ने। अमित शाह की जो कॉन्स्टिट्यूंसी है वो है गांधीनगर, गुजरात की कैपिटल। इसके अलावा आप ये भी याद रखिए जो दिल्ली का जो दिल्ली में पहला लगाया गया था प्लाज्मा बैंक, ये भी आप याद रखिए। रिसर्चर्स जो हैं सिंगापुर के, इनके द्वारा एक सी कॉकरोच जो है इसकी 14 लेग्स हैं जिनको रिसेंटली फाउंड किया गया है। ये कौन से देश में फाउंड किया गया है रिसेंटली? ये फाउंड हुआ है इंडोनेशिया में। सोन सीरीज डी इंडोनेशिया। इंडोनेशिया की जो कैपिटल है वो है जकार्ता और जो प्रेसिडेंट है वो है जोको विडोडो। जोको विडोडो। डीआरडीओ जो है इनके द्वारा इंडिजीनियसली प्रोवाइड किया है, डेवलप किया है एक ड्रोन, इसका नाम क्या है? ये इंडी, इंडियन आर्मी के लिए क्या है? ये एक्यूरेट सर्वाइलेंस प्रोवाइड करेगा इंडिया चाइना बॉर्डर पर, यानी चाइना का जो बॉर्डर है इसके ऊपर कोई जो आ, किसी प्रकार की एक्टिविटी तो नहीं हो रही है, इस तरह की चीज़ को रिकॉर्ड करके एक्यूरेट सर्वाइलेंस प्रोवाइड करेगा इंडियन आर्मी को। इस आ, इस ड्रोन का जो नाम रखा है वो क्या रखा है? इस ड्रोन का जो नाम है वो है Bharat. Bharat very important question. DRDO का जो चेयरमैन है वो है जी सतीश रेड्डी। जी सतीश रेड्डी। डीआरडीओ का जो हेडक्वार्टर है वो है न्यू दिल्ली में। कौन सा देश है जिसके द्वारा रिलायंस जियो को एक क्लीन टेलकॉस नाम्स की एक लिस्ट में डाला है रिसेंटली? जो रिलायंस जियो है हमारे देश की, इसको डाला है यूएसए के द्वारा। यूएसए के द्वारा एक लिस्ट में डाला गया है रिलायंस जियो को क्लीन टेलकॉस लिस्ट में। सोन सीरीज ए यूएस। कौन सा देश है जिसके द्वारा पहला मिलिट्री कम्युनिकेशन सैटेलाइट जो है एनासिस टू, इसको लॉन्च किया है रिसेंटली? इसको रिसेंटली लॉन्च किया है किस देश के द्वारा लॉन्च किया गया है? इसको रिसेंटली लॉन्च किया है साउथ कोरिया के द्वारा। सोन सीरीज सी साउथ कोरिया। इसके अलावा यूएसए की जो कैपिटल है वो है वॉशिंगटन डीसी। वॉशिंगटन डीसी में दो हेडक्वार्टर हैं, एक तो है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का, एक है वर्ल्ड बैंक का, ये आप याद रखें। इसके अलावा आप ये भी याद रखें रिसेंटली एक एक्सरसाइज हुई थी जिसका नाम था पास एक्स। पास एक्स जो है ये नेवी की एक्सरसाइज है, ये इंडिया और नेवी ने रिसेंटली कंडक्ट की है। इंडिया और यूएसए की जो नेवी है इनके द्वारा रिसेंटली एक एक्सरसाइज हुई है जिसका नाम है पास एक्स। यूएसए के साथ हम काफ़ी सारी और भी एक्सरसाइज करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल युद्ध अभ्यास, युद्ध अभ्यास, रेड फ्लैग, इस तरह की सारी जो एक्सरसाइज है हम करते हैं यूएसए के साथ, ये भी आप याद रखें।
कौन सी स्टेट कैबिनेट है जिसके द्वारा वन स्टॉप शॉप जो स्कीम है फास्ट ट्रैक इन्वेस्टमेंट के लिए, यानी जो भी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं उनके लिए एक one stop shop recently approve किया है, किस स्टेट कैबिनेट के द्वारा अप्रूव किया है? इसको अप्रूव किया है राजस्थान गवर्नमेंट ने। So answer is B Rajasthan. Real Madrid ने recently thirty fourth La Liga title जो है इसको जीता है। इनके द्वारा किसको हराया गया है फाइनल में? इनके द्वारा हराया गया है विलारियल को। सो आंसर is B Villarreal, ये हैं सेकंड प्लेस पे। इंडिया का क्या रैंक है ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग इंडेक्स में? रिसेंटली एक रिपोर्ट पब्लिश की गई थी ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग इंडेक्स। इस इंडेक्स को रिसेंटली रिलीज किया था कशमैन एंड वेकफील्ड ने। कशमैन एंड वेकफील्ड के द्वारा इस इंडेक्स को रिलीज किया गया था। इसमें इंडिया का जो रैंक है वो है थर्ड। सो आंसर is B third. अगर आपसे पूछा जाए जो फर्स्ट रैंक है वो किस कंट्री का है, ये है फर्स्ट रैंक चाइना का, और सेकंड जो है वो है यूएसए का, थर्ड है इंडिया का। कैटे विंसलेट जो है इनके द्वारा रिसीव किया गया है एक अवार्ड, ट्रिब्यूट एक्टर अवार्ड। कौन सा फिल्म फेस्टिवल हुआ था सब होगा सितंबर 2020 में, जिसमें इनको ये अवार्ड दिया जाएगा ट्रिब्यूट एक्टर अवार्ड। ये कौन सा फिल्म फेस्टिवल है? ये है Toronto international film festival. So answer is a Toronto international festival. अगर आपसे पूछा जाए जो टोरंटो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल है इसकी जो ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया गया था वो कौन सी बॉलीवुड एक्ट्रेस को किया गया था? ये थी प्रियंका चोपड़ा। प्रियंका चोपड़ा जो है इनको अपॉइंट किया गया था as a brand ambassador of Toronto international film festival. ये भी आप याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फोर्टी नाइन्थ नंबर क्वेश्चन, कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है जिनके द्वारा एक एग्रीमेंट साइन किया गया है Indian Institute of Technology Ropar के साथ? ये स्किल डेवलपमेंट के एरिया पे काम करेंगे। ये कौन सा भारत का स्टेट गवर्नमेंट है? ये स्टेट गवर्नमेंट है पंजाब स्टेट गवर्नमेंट, यानी पंजाब स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा Indian Institute of Technology Ropar के साथ एक एग्रीमेंट साइन किया गया है। ये एरिया ऑफ स्किल्स डेवलपमेंट पर काम करेंगे दोनों मिलके। ये है पंजाब गवर्नमेंट। पंजाब की जो कैपिटल है वो है चंडीगढ़। हरियाणा की भी जो कैपिटल है वो है चंडीगढ़। पंजाब के जो सीएम है कैप्टन अमरिंदर सिंह है। इनकी जो पार्टी है वो है Indian National Congress. Indian National Congress. अगर आपसे पूछा जाए रिसेंटली चीफ सेक्रेटरी जो बने थे पंजाब के, उनका नाम क्या है? इनका नाम है विनी महाजन। विनी महाजन इनको अपॉइंट किया गया था as the chief secretary of Punjab. इसके अलावा पंजाब की सरकार के द्वारा रिसेंटली एक ऐप लॉन्च किया गया था, घर घर निगरानी। घर घर निगरानी नाम का एक पोर्टल लॉन्च किया गया था पंजाब गवर्नमेंट के द्वारा कोविड उन्नीस की सिचुएशन को ट्रैक करने के लिए, घर घर निगरानी। और जो पंजाब के गवर्नर है वो है वीपी सिंह बदनौर। एक अवार्ड दिया जाएगा गलबेंकियन प्राइज़ 2020 के लिए ह्यूमैनिटी के लिए। ये किसे दिया जाएगा? ये दिया जाएगा ग्रेटा थनबर्ग को। ग्रेटा थनबर्ग को एक अवार्ड दिया जाएगा गलबेंकियन अवार्ड ह्यूमैनिटी के लिए। So answer is D Greta Thunberg. ये इन्वायरमेंट एक्टिविस्ट हैं। कहाँ से हैं, कौन से देश हैं? ये हैं स्वीडिशन, यानी स्वीडन से बिलोंग करती हैं ग्रेटा थनबर्ग। ये एक पर्यावरण एक्टिविस्ट हैं। इनको अवार्ड दिया गया है गलबेंकियन प्राइज ह्यूमैनिटी के लिए। So answer is D Greta Thunberg.
ध्रुवस्त्र जो है ये पहला फ्लाइट टेस्ट हुआ था, कंडक्ट करवाया गया था इंडिया के द्वारा। ये किस प्रकार की मिसाइल है जिसका रिसेंटली टेस्ट करवाया गया था? ये थी anti tank guided missile. So answer is D, anti tank guided missile थी ध्रुवस्त्र। इसको रिसेंटली कंडक्ट किया गया है, यानी टेस्ट सक्सेसफुली कंडक्ट किया गया है इंडिया के द्वारा। So answer is D, anti tank guided missile. Next देखिए, थम्मपट्टी वुड कार्विंग जो है इनको रिसेंटली जीआई टैग दिया गया है। ये कौन से स्टेट में पाई जाती हैं ये वुड कार्विंग? थम्मपट्टी वुड कार्विंग जो हैं ये पाई जाती हैं तमिलनाडु में। सो आंसर is सी, तमिलनाडु में पाई जाती हैं थम्मपट्टी वुड कार्विंग। इनको रिसेंटली जीआई टैग दिया गया है recently. So answer is C, Tamil Nadu. Tamil Nadu की जो कैपिटल है वो है चेन्नई और जो सीएम है वो है एडापड्डी के पलानीस्वामी। एडापड्डी के पलानीस्वामी। कौन सा स्टेट गवर्नमेंट है जिनके द्वारा ग्रीन रमायना पार्क जो है वो डेवलप किया गया रिसेंटली? ये लॉर्ड रामा से एसोसिएट है। ये किस स्टेट में किया गया है? भारत के कौन से स्टेट में किया गया है? ये किया गया है उत्तराखंड में। So answer is D, Uttarakhand. कौन से एक्टर हैं जिनके द्वारा एक प्रवासी रोजगार ऐप लॉन्च किया गया है? माइग्रेंट लेबर जो हैं इनको अपॉर्चुनिटी, जॉब अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करने के लिए माइग्रेंट लेबर्स को उनके लिए एक ऐप लॉन्च किया गया है, प्रवासी रोजगार ऐप। इसको किसने लॉन्च किया है? इसको रिसेंटली लॉन्च किया है सोनू सूद ने। सोनू सूद बॉलीवुड के एक्टर हैं फेमस। सोनू सूद के द्वारा रिसेंटली एक ऐप लॉन्च किया गया है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, प्रवासी रोजगार ऐप। क्या मुझे आप कमेंट बॉक्स में ये लिख के बता सकते हो जो सोनू सूद हैं इनको रिसेंटली ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया गया था, ये किस कंपनी के लिए किया गया था? इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। नेक्स्ट देखिए, इंटरनेशनल सोलर अलायंस जो है इसका जो एटी सेवन्थ कंट्री मेंबर बना है ये कौन सा देश बना है रिसेंटली? ये बना है Nicaragua. So answer is C, Nicaragua देश जो है इस ये बना है eighty seventh member of I S A international solar alliance. इसका जो हेडक्वार्टर है वो है गुरुग्राम हरियाणा में, Gurugram Haryana. Competition commission of India के द्वारा अप्रूव किया गया है एक्विजिशन कृष्णापट्टनम पोर्ट जो है कंपनी इसके द्वारा एक्वायर किया जाएगा किस पोर्ट को, यानी इस पोर्ट को किस पोर्ट के द्वारा एक्वायर किया गया है, ये कौन सा पोर्ट है? ये है अदानी पोर्ट। अदानी पोर्ट जो है वो एक्वायर करेगा कृष्णापट्टनम पोर्ट को, कंपनी को recently. So answer is D, Krishna Adani port limited. So answer is D. कौन सा बैंक है जिसके द्वारा लॉन्च किया गया है insta click saving account 100% paperless digital self assisted online saving account? यानी अगर आप अपना जो खाता है वो खुलवाना चाहते हो इंस्टा क्लिक सेविंग अकाउंट के माध्यम से अपना जो खाता है वो खुलवा सकते हो। ये 100% पेपरलेस अकाउंट होगा, ये जो अकाउंट खोलने वाला बैंक होगा। ये किस बैंक के द्वारा इस स्कीम को रिसेंटली लॉन्च किया गया है? इसको लॉन्च किया है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने। So answer is D, Union Bank of India.
नेक्स्ट देखिए fifty eighth number question, India and which country have decided to develop a rapid testing for COVID उन्नीस इन अंडर थर्टी सेकेंड। यानी इंडिया और कौन सा देश मिलके डिसाइड किया इनके द्वारा ये डेवलप करेंगे एक रैपिड टेस्टिंग किट जिसके माध्यम से कोविड उन्नीस का जो टेस्ट है वो विद इन थर्टी सेकेंड आप सक्सेसफुली कंडक्ट कर सकते हो। आपको पता चल जाएगा ये पर्सन को कोविड उन्नीस की बीमारी है या नहीं है। ये किस देश के साथ मिलके हमने एक एग्रीमेंट साइन किया है, ये डेवलप करेंगे हम इसराइल के साथ मिलके। So answer is D, Israel. India ने एक एग्रीमेंट साइन किया है, किस देश के साथ किया है? ये इमरजेंसी मेडिकल सर्विस को एस्टेब्लिश करेंगे। ये किस देश में करेंगे? ये करेंगे मालदीव्स में। So answer is A, Maldives. Maldives की जो कैपिटल है वो है माले और मालदीव्स की जो करेंसी है वो है मालदीवियन रुपया। जैसे हमारे इंडिया में रुपया है वहाँ पे है रुपया, ये है करेंसी ऑफ मालदीव्स। मालदीव्स के जो प्रेसिडेंट है वो है इब्राहिम मोहम्मद सोले, इब्राहिम मोहम्मद सोले। कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है जिनके द्वारा 62 पहले रिटायरमेंट एज थी डॉक्टर्स की, बट अब इसको बढ़ा के कर दिया 65 ईयर्स। कोविड उन्नीस की सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए ये रिसेंटली जो रिटायरमेंट एज है वो इंक्रीज की है उड़ीसा गवर्नमेंट ने। So answer is C, Orissa. कौन सा डिजिटल पेमेंट प्लेटफॉर्म है जिसके द्वारा व्हीकल इंश्योरेंस पार्टनरशिप की गई है व्हीकल का इंश्योरेंस करने के लिए एको जनरल इंश्योरेंस कंपनी के साथ? ये कौन सा डिजिटल पेमेंट बैंक है जिसके द्वारा ये पार्टनरशिप की गई है? ये की गई है रिसेंटली अमेजॉन पे के साथ। So answer is D, Amazon Pay और एको जनरल इंश्योरेंस कंपनी जो है ये दोनों मिलके डिजिटल पेमेंट प्लेटफॉर्म लॉन्च करेंगे जिसके माध्यम से वही का व्हीकल जो है व्हीकल का जो इंश्योरेंस होता है इसको इंश्योर किया जाएगा इस दोनों कंपनीज के साथ मिलके। So answer is D, Amazon Pay. Largest solar power plant जो है इंडियन नेवी के द्वारा कमीशन किया गया है इंडियन नेवल अकेडमी में। ये कौन से राज्य में लोकेटेड है? ये लोकेटेड है केरला में। So answer is A, Kerala. Which N B F C has launched the portal Restart India for M S M E, यानी एमएसएमई सेक्टर के लिए रीस्टार्ट इंडिया पोर्टल नाम को लॉन्च किया रिसेंटली। कौन सा एनबीएफसी है जिसके द्वारा इसको लॉन्च किया गया है रिसेंटली? इसको रिसेंटली लॉन्च किया है मुथूट फाइनेंस लिमिटेड ने। So answer is C, Muthoot finance limited के द्वारा लॉन्च किया गया है रीस्टार्ट इंडिया एमएसएमई सेक्टर की बढ़ावा के लिए। So answer is C, Muthoot finance limited. कौन से इंडियन ओरिजिन नर्स हैं जिनको अवार्ड दिया गया है प्रेसिडेंट्स अवार्ड? यानी सिंगापुर के जो प्रेसिडेंट हैं इनके द्वारा प्रेसिडेंट अवार्ड दिया गया है। ये भारत के कौन से इंडियन ओरिजिन नर्स हैं जिनको ये अवार्ड दिया गया है रिसेंटली? ये दिया गया है काला नारायण सैमी को। So answer is A, Kala Narayan Sami Sami जो हैं इनको दिया गया है। ये इंडियन ओरिजिन नर्स हैं जिनको प्रेसिडेंट्स अवार्ड दिया गया है सिंगापुर के द्वारा। So answer is A, Kala Narayan Samy. जो सिंगापुर के जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो है लियान सियान लुंग, ली सियान लुंग, और जो प्रेसिडेंट है वो हैं हलीमा याकोब, हलीमा याकोब।
कौन सी स्पेस एजेंसी है जिसके द्वारा लॉन्च किया जाएगा एंथ्रोस मिशन अंटार्कटिका पर, यानी दिसंबर 2023 में इसको लॉन्च किया जाएगा। एंथ्रोस मिशन एंटार्क्टिका जो रीजन है यहाँ पे इसको लॉन्च किया जाएगा। इसको लॉन्च कौन सा देश करेगा? इसको लॉन्च करेगा नासा। ये है space agency of USA. So answer is A NASA. Anthros जो है इसकी फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है। ये है Anthrophysics stratospheric telescope for high spectral resolution observations at sub millimetre wavelengths. ये है full form of Anthros. The Indian government has sent one million dollar worth anti tuberculosis medicine, यानी इंडिया जो है वन मिलियन जो एंटी ट्यूबरक्लोसिस मेडिसिन जो है ये प्रोवाइड करेगा। ये कौन से देश का करेगा? क्योंकि डब्ल्यू एच ओ के द्वारा, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा रिक्वेस्ट की गई थी, इसके उपलक्ष्य में इंडिया ने ये डिसाइड किया है। इंडिया इंडिया प्रोवाइड करेगा one million antibody anti tuberculosis medicine, ये प्रोवाइड करेगा नॉर्थ कोरिया को। So answer is B North Korea. Reserve Bank of India जो है इनके द्वारा एक एग्रीमेंट साइन किया गया है। 400 मिलियन डॉलर का जो करेंसी स्वैप एग्रीमेंट होगा, फैसिलिटी एग्रीमेंट होगा, ये किस देश के साथ रिसेंटली किया गया है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा? ये किया गया है श्रीलंका के साथ। So answer is D Sri Lanka. Sri Lanka के जो प्रेसिडेंट हैं वो हैं गोतबाया राजपक्षा और जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो हैं महिंदा राजपक्षा, महिंदा राजपक्षा। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है इसके जो गवर्नर है वो है Shaktikanta Das, Shaktikanta Das. Reserve Bank of India का जो हेडक्वार्टर है वो है मुंबई में, मुंबई महाराष्ट्र। इंडिया का पहला हनी टेस्टिंग लेबोरेटरी जो है वो इनॉग्रेट किया गया है, सेटअप किया जाएगा। गुजरात के किस जिले में किया जाएगा इस हनी सेंटर को? इसको इनॉग्रेट किया गया है रिसेंटली आनंद जिले में। ये है आनंद जिला गुजरात में। यहाँ पे हेडक्वार्टर है अमूल कंपनी का। अमूल जो कंपनी है ये भी फाउंड है, यानी यहाँ पे फाउंड हुई थी आनंद गुजरात में, ये भी आप याद रखें। अमूल जो कंपनी है इसके जो फाउंडर थे उनका नाम भी आप याद रखिए, वर्जिस कुरियन। डॉक्टर वर्जिस कुरियन जो थे इनको बोला जाता है father of white revolution India, ये भी आप याद रखें। गुजरात की जो कैपिटल है वो है Gandhinagar. Gandhinagar is the constituency of Amit Shah. Gujarat के जो सीएम है वो है विजय रूपानी, विजय रूपानी। कौन सी रेलवे डिवीजन है जिसके द्वारा सक्सेसफुली इंट्रोड्यूस किया गया है unique concept of baggage sanitization and wrapping, यानी जो बैगेज सामान वगैरह होता है इसको सैनिटाइज किया जाएगा। ये किसके द्वारा रिसेंटली किया गया है, कौन सी रेलवे डिवीजन है जिसके द्वारा इसको इंट्रोड्यूस किया गया है? इसको रिसेंटली इंट्रोड्यूस किया है अहमदाबाद रेलवे डिवीजन के द्वारा। So answer is B Ahmedabad. किसके द्वारा एक डिक्लेयर किया गया है, यानी किसको डिक्लेयर किया गया है फुटबॉल राइटर्स एसोसिएशन के द्वारा फुटबॉलर ऑफ द ईयर 2019-20 के लिए? ये कौन से प्लेयर हैं फुटबॉल के जिनको ये डिक्लेयर किया गया है? ये किया गया है रिसेंटली जॉर्डन हेंडरसन को। So answer is D Jordan Henderson जो हैं ये हैं फुटबॉल प्लेयर, इनको नामित किया गया है फुटबॉलर ऑफ द ईयर 2019-20 के लिए। So answer is D Jordan Henderson.
कौन सा देश है जिसके द्वारा सक्सेसफुली सेंड किया गया है यानी भेजा गया है high resolution mapping satellite Yi Yuan third, Yi Yuan third zero three space पे भेजा गया है यानी अंतरिक्ष पर भेजा गया है इस सैटेलाइट को। इस किस, इसको किस देश के द्वारा भेजा गया है? इसको भेजा गया है चाइना के द्वारा। So answer is B China. China के द्वारा रिसेंटली एक मार्स मिशन भी लॉन्च किया गया था रिसेंटली, ये भी आप याद रखें। यूनियन मिनिस्टर जो है हमारे प्रकाश जावड़ेकर, इनके द्वारा वर्चुअली लॉन्च किया गया है एक pilot project of the national transit pass system for which two states, यानी कौन से दो राज्यों के लिए ये किया गया है यूनियन मिनिस्टर प्रकाश जावड़ेकर के द्वारा। इसको रिसेंटली इनॉग्रेट किया गया है मध्य प्रदेश और तेलंगाना के लिए। So answer is A Madhya Pradesh और तेलंगाना। नेक्स्ट देखिए कौन सा स्टेट है भारत का जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स को होस्ट करेगा टोक्यो ओलंपिक्स के बाद 2021 में, ये फोर्थ एडिशन होगा, ये होस्ट करेगा Haryana. So answer is D Haryana जो है ये होस्ट करेगा खेलो इंडिया यूथ गेम्स को टोक्यो ओलंपिक्स के बाद 2021 में। So answer is D Haryana. Next देखिए, which social media platform is planning to team up with Indian lenders to expand banking service in rural areas and for lower income individuals, यानी कौन सा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जो कि प्लान कर रहा है ये एक टीम बनाएंगे जिसके माध्यम से इंडियन जो लैंडर्स हैं ये इनका जो बैंकिंग सर्विस में जो भी रूरल एरियाज हैं इनमें बैंकिंग सर्विस जो है इसको एक्सपेंड किया जाएगा। ये किस कंपनी के साथ रिसेंटली एक एग्रीमेंट साइन किया गया है? ये किया गया है रिसेंटली व्हाट्सएप के साथ। So answer is B WhatsApp. WhatsApp के द्वारा रिसेंटली एक मिशन भी लॉन्च किया गया था, यानी एक इट्स बिटवीन यू, यानी इट्स बिटवीन यू, ये एक प्रकार का मिशन था जिसको रिसेंटली लॉन्च किया था व्हाट्सएप के द्वारा। ये जो प्राइवेसी है इसको इंश्योर करने के लिए लॉन्च किया गया था इट्स बिटवीन यू। इसके पहले हमने हरियाणा का जो क्वेश्चन किया था, इसके अलावा भी, भी याद रखिए जो फाइव डेज़ का एक पाँच दिन लंबा एक सब ट्रॉपिकल फ्रूट एक्सपो होगा, सब ट्रॉपिकल फ्रूट एक्सपो होगा 2020 में, ये भी होगा हरियाणा में, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। Five day long sub tropical fruit expo conducted 2020 in Haryana. Government के द्वारा परमानेंट सैंक्शन लगाया गया है कमीशन टू वुमेन ऑफिसर्स, यानी परमानेंट सैंक्शन जो है वो लगाया गया है किस इंडियन आर्म्स फोर्स के लिए रिसेंटली ये परमानेंट सैंक्शन लगाया गया है गवर्नमेंट के ऑफ इंडिया के द्वारा, ये लगाया गया है इंडियन आर्मी के लिए। So answer is D Indian army. Indian railway जो है ये कंस्ट्रक्ट करेंगे वर्ल्ड का पहला electrified double stack container tunnel, किस स्टेट के नज़दीक करेंगे ये टनल? ये रिसेंटली सेटअप करेंगे हरियाणा के, हरियाणा के नज़दीक बनेगा ये जो वर्ल्ड का पहला electrified double stack container tunnel होगा, इसको इनॉग्रेट किया गया है रिसेंटली हरियाणा में। So answer is C Haryana. So answer is C Haryana.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए seventy seventh number question, the union government of HRD has set up a stay in India and study in India committee under whose chairmanship. Union ministry जो है हमारी एचआरडी ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, इनके द्वारा एक कमेटी सेटअप की गई है stay in India and study in India. इस कमेटी के जो चेयरमैन बने हैं वो किसे बनाया गया है रिसेंटली? इसके चेयरमैन बने हैं DP Singh. So answer is D, DP Singh. Next question देखिए seventy eighth number question, as per the latest global forest resource assessment by Food and Agriculture Organization, what is the rank of India in the world in terms of gaining forest areas in the last decade? यानी लास्ट डिकेड में, यानी लास्ट जो दशक है पिछले दस सालों में जो फॉरेस्ट एरिया जो गेन किया है इंडिया के द्वारा, इस रिपोर्ट को पब्लिश किया है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने। इसमें पूरे विश्व में इंडिया का जो रैंक है वो क्या है? इसमें इंडिया का रैंक है third. So answer is C, third. यानी इंडिया में थर्ड प्लेस पर सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट एरिया जो है वो गेन किया गया है। इंडिया है थर्ड प्लेस पे। अगर पूछा जाए टॉप किसने किया है, ये किया है चाइना के द्वारा। टॉप है चाइना, सेकंड प्लेस पे आया है ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया है सेकंड पे और इंडिया है थर्ड पे। और अगर आपसे पूछा जाए इंडिया में कितने परसेंट जो फॉरेस्ट एरिया है वो है दो परसेंट, यानी दो परसेंट एरिया जो है फॉरेस्ट का, जंगलों का, वो लोकेटेड है इंडिया में। ये भी आप याद रखिए, two percent. Seventy ninth number question देखिए, the tribal cooperative marketing and development federation of India has entered into a partnership with which IIT और फॉर उन्नत भारत अभियान। यानी उन्नत भारत अभियान के लिए ट्राइफेड के द्वारा एक पार्टनरशिप की गई है। ये भारत के कौन से आईआईटी के साथ की गई है? इसको रिसेंटली सेटअप किया जाएगा आईआईटी दिल्ली के साथ, यानी आईआईटी दिल्ली और ट्राइफेड के बीच एक एग्रीमेंट साइन किया गया है। ये उन्नत भारत अभियान जो है इसको प्रमोट करेंगे, ये है IIT Delhi. So answer is A, IIT Delhi. DRDO जो है इनके द्वारा रिसेंटली एक इनोवेशन कॉन्टेस्ट जो है वो लॉन्च किया गया है, जो फिफ्थ डेथ एनिवर्सरी थी former president doctor APJ Abdul Kalam, इसके उपलक्ष्य में रिसेंटली इस इनोवेशन कॉन्टेस्ट को लॉन्च किया गया है। इसका नाम क्या है? इस, इसका नाम है रिसेंटली लॉन्च किया गया है dare to dream 2.0। So answer is B, dare to dream 2.0, इसको रिसेंटली लॉन्च किया है डीआरडीओ के द्वारा, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में और इसके जो चेयरमैन हैं वो हैं जी सतीश रेड्डी, जी सतीश रेड्डी। वर्ल्ड का लार्जेस्ट एनर्जी कंपनी जो है सऊदी अरेबिया अरामको को सरपास करके ये कौन सा कंपनी है जो बन गया है, यानी कौन सा कंपनी है जो कि वर्ल्ड का लार्जेस्ट एनर्जी कंपनी बना है सऊदी अरामको कंपनी जो है इसके बाद, यानी सऊदी अरेबिया की एक कंपनी है जिसका नाम है सऊदी अरामको, ये है वर्ल्ड की largest energy company. Second place पे कौन सी कंपनी है? ये है Reliance Industries Limited. Mukesh Ambani, Mukesh Ambani जो हैं इसके चेयरमैन हैं रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड के, ये बनी है वर्ल्ड की second largest energy company. So answer is A, Reliance Industries Limited.
नेक्स्ट देखिए, अर्थ साइंसेज मिनिस्टर जो हैं डॉक्टर हर्षवर्धन, इनके द्वारा एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च की गई है। ये प्रोवाइड करेगा सिटी वाइज वेदर फोरकास्ट, यानी शहर जो होते हैं इनमें वेदर फोरकास्टर जो है वो प्रोवाइड करेगा। ये, अ, रिसेंटली किया गया है। इसका नाम क्या है, इस मोबाइल एप्लीकेशन का जो नाम है वो क्या रखा गया है? इस मोबाइल ऐप का नाम रखा गया है मौसम। सोन सीरीज डी मौसम जो है इसको लॉन्च किया है डॉक्टर हर्षवर्धन ने, जो हमारे हेल्थ के साथ साथ अर्थ साइंस के मिनिस्टर भी हैं डॉक्टर हर्षवर्धन। सोन सीरीज डी मौसम। 300 साल पुराना काला काली टेम्पल जो है रिसेंटली, अ, रिकंस्ट्रक्ट किया जाएगा। श्री श्री जय काली मातर टेम्पल, श्री श्री जय काली मातर टेम्पल जो है ये कौन से देश में लोकेटेड है? ये इंडिया की हेल्प से 300 साल पुराना टेम्पल है ये काली टेम्पल, इसको रिकंस्ट्रक्ट किया जाएगा, यानी इसका पुनर्निर्माण किया जाएगा इस टेम्पल का। ये कौन से देश में लोकेटेड है? ये लोकेटेड है बांग्लादेश में। सोन सीरीज सी बांग्लादेश। बांग्लादेश की जो कैपिटल है वो है ढाका और जो करेंसी है वो है टाका और जो प्रेसिडेंट हैं वो हैं अब्दुल हमीद, अब्दुल हमीद और जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो है शेख हसीना, शेख हसीना। नेक्स्ट देखिए eighty fourth number question, Texas which is one of the largest hotspots of COVID उन्नीस in the US has been hit by which hurricane recently. यानी कौन सा हरिकेन आया रिसेंटली? यूएसए की एक स्टेट है जिसका नाम है टेक्सास, इसमें कौन सा रिसेंटली हरिकेन ने हिट किया है? इसका नाम है हन्ना। सोन सीरीज डी हन्ना जो है हरिकेन ये आया है टेक्सास, ये हॉटस्पॉट एरिया था कोविड उन्नीस का, ये है टेक्सास, ये है यूएसए का एक सिटी जिसका नाम है टेक्सास। सोन सीरीज डी हन्ना। कौन सी इंश्योरेंस कंपनी है जिसके द्वारा एक क्रॉप इंश्योरेंस कैंपेन लॉन्च किया गया है? बहुत ज़रूरी है, यानी किसानों के लिए इसको रिसेंटली लॉन्च किया गया है। ये कौन से जनरल इंश्योरेंस कंपनी के द्वारा लॉन्च किया गया है? मेनली ये महाराष्ट्र और कर्नाटका में किया गया है। अगर यहाँ पे इसको अच्छे से इंप्लीमेंट किया जाता है तो पूरे इंडिया में भी इसको इंप्लीमेंट किया जाएगा, पूरे इंडिया में भी इसको लॉन्च किया जाएगा। ये कौन सी कंपनी है जिसके द्वारा इसको लॉन्च किया गया है? इसको लॉन्च किया गया है भारती ए एक्स ए के द्वारा। भारती ए एक्स ए के द्वारा रिसेंटली लॉन्च किया गया है एक कैंपेन रिसेंटली, बहुत जरूरी है, यानी फसल का बीमा किया जाएगा। अगर कोई नेचुरल कैलामिटी आती है तो किसान को पूरे पैसे मिले, मिलेंगे इस क्रॉप इंश्योरेंस के माध्यम से। So answer is C Bharti A X A. Name the Indian activist who has been named by the United Nations Secretary General Antonio Guterres to his new Youth Advisory Group on Climate Change. यानी इंडियन एक्टिविस्ट कौन से पर्सन हैं जिनको शामिल किया गया है यूनाइटेड नेशंस के जो सेक्रेटरी जनरल हैं एंटोनियो गुटेरस, एक यूथ एडवाइजरी ग्रुप है उसमें क्लाइमेट चेंज के लिए एक ग्रुप बनाया था। इसमें जो इंडिया के जो एक्टिविस्ट हैं वो किसे अपॉइंट किया गया है? ये किया गया है रिसेंटली अर्चना सोरेंग को। सो आंसर is सी अर्चना सोरेंग जो हैं ये हैं इंडियन एक्टिविस्ट, इनको शामिल किया गया है new youth advisory group on climate change United Nations के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरस के द्वारा। So answer is C Archana Soreng.
कंज्यूमर अफेयर मिनिस्टर जो हैं रामविलास पासवान, इनके द्वारा एक मोबाइल ऐप लॉन्च की गई है जिसके माध्यम से ये चेक करेंगे ऑथेंटिसिटी, यानी आईएसआई जो मार्क होता है, जो हॉल मार्क होता है गोल्ड पर जो लगता है हॉल मार्क या फिर आईएसआई मार्क अगर किसी प्रोडक्ट पर लगता है उसको चेक किया जाएगा कि इसकी जो ऑथेंटिसिटी है सही है या गलत है, यानी फेक ऑथेंटिसिटी को रोकने के लिए इसको रिसेंटली ऐप को लॉन्च किया गया है। इस ऐप का नाम क्या है? इस ऐप का नाम रखा गया है B I S care. So answer is B, B I S care इस मोबाइल ऐप का नाम रखा है। इसको रिसेंटली लॉन्च किया है रामविलास पासवान ने। यह है इंडिया के consumer affairs minister. So answer is B, B I S care. Very important question. State Bank of India जो है ये प्रोवाइड करेगा लिक्विडिटी सपोर्ट 16.20 मिलियन डॉलर किस देश के कर, को करेगा? लोकल बिजनेस को अप्रूव करने के लिए, इम्प्रूव यानी लोकल बिजनेस जो हैं इनकी जो कंडीशंस है फाइनेंशियल कंडीशन को इम्प्रूव करने के लिए ये किया है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने। किस देश के लिए? ये किया है मालदीव्स के लिए। So answer is C, Maldives. State Bank of India के जो चेयरमैन है वो है रजनीश कुमार। डिफेंस मिनिस्टर जो हैं, dialogue between India and which country was held in New Delhi, यानी डिफेंस मिनिस्टर की एक डायलॉग हुई है रिसेंटली इंडिया और किस देश के बीच हुई है? न्यू दिल्ली में रिसेंटली। ये हुई है इंडिया और इंडोनेशिया के बीच। So answer is C, Indonesia. Indonesia के जो प्रेसिडेंट है वो जोको विडोडो और कैपिटल है जकार्ता। नेक्स्ट देखिए, who has become the seventh bowler to take 500 wickets in test cricket, यानी टेस्ट क्रिकेट में 500 विकेट लेने वाले सातवें जो बॉलर बने हैं वो कौन बने हैं रिसेंटली? ये किया गया है रिसेंटली स्टुअर्ट, स्टुअर्ट ब्रॉड के द्वारा। So answer is B, Stuart Broad जो हैं इनके द्वारा 500 विकेट जो हैं वो ली गई हैं टेस्ट क्रिकेट में। ये बने हैं seventh bowler. So answer is B, Stuart Broad. India will set up its own cotton warehouse in which country to boost export, यानी एक्सपोर्ट को बूस्ट करने के लिए इंडिया जो है अपना खुद का एक कॉटन वेयर हाउस सेटअप करेगा। किस देश में करेगा? इंडिया करेगा वियतनाम में। So answer is A, Vietnam. Vietnam की जो कैपिटल है वो है हनोई। कर्मवीर चक्र अवार्ड जो है वो किसे दिया गया है? ये दिया गया है United Nations and International Confederation of NGO के द्वारा। ये कर्मवीर चक्र अवार्ड जो है वो किस पर्सन को दिया गया है? ये रिसेंटली दिया गया है सुनील यादव एसएस को। So answer is D, Sunil Yadav SS जो हैं इनको एक अवार्ड दिया गया है कर्मवीर चक्र अवार्ड। रिसेंटली इसको दिया है United Nations and International Confederation of NGO के द्वारा। So answer is D, Sunil Yadav SS. इसके अलावा आप ये भी देखिए इनका एक टेलीग्राम चैनल है जिसका नाम है S S, S S motivation. S S motivation इनका एक चैनल है। इसके ऊपर इन्हें, इन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया है, इसीलिए इनको ये अवार्ड दिया गया है कर्मवीर चक्र अवार्ड। ये भी आपसे पूछा जा सकता है। इनके टेलीग्राम का नाम है, टेलीग्राम चैनल का नाम है एस एस मोटिवेशन।
मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी जो है इसका जो न्यू नाम है वो क्या रखा गया है, यानी इसे रीनेम किया गया है, इसका न्यू नाम क्या रखा गया है? इसका न्यू नेम है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, यानी मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी को अब न्यू नेम दिया गया है ministry of education. So answer is B, ministry of education. Ninety fourth number question देखिए, a fleet of five French manufacture Rafale multi role combat jets landed at which air base of India, यानी इंडिया का कौन सा एयरफोर्स बेस है जहाँ पे जो रफाल है इसको कंडक्ट किया गया है रिसेंटली। ये पांच जो इंडिया फ्रेंच में एक एग्रीमेंट हुआ था रफाल के लिए, ये पांच जो बचे हुए थे हमारे पास भेजे गए हैं। इंडियन एयरफोर्स का जो बेस है ये इंडिया का कौन सा है जहाँ पे इनको लगाया गया है? ये लगाया गया है अम्बाला में। ये है हरियाणा की एक सिटी अम्बाला। सो आंसर is C Ambala. कौन सा जिला है जिसके द्वारा टॉप किया गया है एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स में? रिसेंटली एक नीति आयोग के द्वारा, जो कि गवर्नमेंट का एक थिंक टैंक है, जिनको जिनके द्वारा रिसेंटली एक रैंकिंग रिलीज़ की गई है अ, इंडिया के एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स में कौन सा देश है, कौन सा अ, कौन सा जिला है जिसके द्वारा टॉप किया गया है। इसमें जो डाटा लिया गया था वो लिया गया था फरवरी से लेकर जून 2020 पीरियड तक था। इसमें जो टॉप किया है वो किया है बीजापुर ने। सो आंसर is D Bijapur. Bijapur है सिटी एक छत्तीसगढ़ का। अगर आपसे पूछा जाए सेकंड प्लेस पे कौन सा सिटी है, यानी कौन सा जिला है, सेकंड प्लेस पे है राईभोई। राईभोई जो है ये है मेघालय का जिला। मेघालय का मेघालय का एक जिला है जिसका नाम है राईभोई, ये है थर्ड सेकंड प्लेस पे। अगर आपसे पूछा है थर्ड प्लेस पे कौन सा जिला है, ये है बहराइच। बहराइच जो है ये है थर्ड प्लेस पे, ये लोकेटेड है यूपी में, यूपी में लोकेटेड है थर्ड। अगर आपसे पूछा जाए पंजाब का कौन सा जिला है जो इसमें आया है, वो आया है मोगा जिला। मोगा जो जिला है इसमें फिफ्थ रैंक आया है इस मोगा जिला का, ये भी आप याद रखें। टॉप थ्री याद रखिए, टॉप थ्री से आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। अगर आप पंजाब के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आप पंजाब वाला भी याद रखिए, मोगा फिफ्थ नंबर पर। Dubai based Indian origin author Avani Doshi is among the thirteen authors shortlisted for the prestigious 2020 Booker Prize for her novel. यानी इंडियन ओरिजिन ऑथर जो हैं उनका नाम क्या है जिनको रिसेंटली नामित किया गया है। तेरह ऑथर जो हैं इनको नामित किया गया है। इसमें एक इंडियन ओरिजिन पर्सन है जिनको इसमें शामिल किया गया है, इनका नाम क्या है बुकर प्राइज 2020 के लिए? ये हैं बरंट सागर। सोनश्री बरंट सागर जो हैं ये हैं Indian origin person, Indian origin author जिनको नामित किया गया है। थर्टीन ऑथर्स जो हैं शॉर्टलिस्ट किए गए हैं बुकर प्राइज़ के लिए। अब देखते हैं किन किस ऑथर को मिलता है मैन बुकर प्राइज़। ये हैं बरंट सागर, इंडिया के फेमस ऑथर हैं जिनका नाम है बरंट सुगर। किस सिटी के द्वारा एक पहला मैलहोल मैन होल क्लीनिंग रोबोट लॉन्च किया गया है? बंदीकोट। ये भारत का पहला सिटी है नॉर्थ ईस्टर्न रीजन का जिसके द्वारा इस बंदीकोट को लॉन्च किया गया है। कचरा प्रबंधन के लिए इसको लॉन्च किया गया है। इसको रिसेंटली लॉन्च किया है गुवाहाटी के द्वारा। सोन सीरीज बी गुवाहाटी। गुवाहाटी में पहला ऑयल म्यूजियम भी लगाया गया था। ऑयल ऑयल म्यूजियम जो है भारत का वो भी लगाया गया था पहला गुवाहाटी में।
यूनियन गवर्नमेंट जो है इनके द्वारा अप्रूव किया गया है एक एमओयू। ये इंडिया और किस देश के बीच होगा? ये कॉपरेट करेंगे ट्रेडिशनल मेडिसिन होम्योपैथी के रिलेटेड, यानी ट्रेडिशनल मेडिसिन और होम्योपैथी के रिलेटेड ये कॉपरेट करेंगे एक दूसरे के साथ। इंडिया और किस देश के साथ ये एमओयू साइन किया गया है? ये है देश Zimbabwe. So answer is B Zimbabwe. Zimbabwe की जो कैपिटल है वो है हरारे, हरारे। सो ये थे बेस्ट MCQs Current Affairs के पार्ट टू के बेस्ट MCQs JULY 2020 का पार्ट टू, जिसमें हमने सोलह से लेकर इकतीस जुलाई तक कवर किए हैं Current Affairs के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे आपका एग्जाम एसएससी हो, सीजीएल हो, सीपीओ हो, कोई भी एग्जाम हो, दिल्ली पुलिस हो या फिर एसएससी सीजीएल या फिर कोई भी स्टेट का अन्य एग्जाम हो जिसमें भी Current Affairs आते हैं, उन सभी एग्जाम के लिए ये जो वीडियो होगा आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड के साथ इस वीडियो को आपको शेयर जरूर करना है। अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हो तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल Wifi Education से डाउनलोड कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से डायरेक्ट आप टेलीग्राम चैनल पर विजिट कर सकते हो। वहां पर सभी पीडीएफ्स आपको एक साथ अवेलेबल करवाई जाती हैं। आपको एग्जाम देने से पहले आपको इस वीडियो को दो से तीन बार देख के जाना है, आपको हंड्रेड परसेंट बेनिफिट मिलेगा। आपको लगेगा कि आपके एग्जाम में मैं आपको आ, सारे के सारे, आपको ऐसे लगेगा कि आपको सारे के सारे जो क्वेश्चंस हैं वो सारे आते हैं आपको, क्योंकि ऐसा बहुत एक्सपीरियंस देखा है मैंने। इसलिए आपको एग्ज़ाम से पहले आपको इस वीडियो को जरूर देख के जाना है। इन जो बेस्ट Current Affairs की सीरीज़ होती हैं इनको आपको एग्ज़ाम से पहले देख के जाना है। आपको अगर एग्ज़ाम में दस क्वेश्चन Current Affairs के आते हैं तो आप सात से आठ क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपको इस सीरीज़ से मिलेंगे, क्योंकि काफ़ी जो कॉम्प्रिहेंसिव है ये सीरीज़ होती है, इसलिए ज़्यादा इसमें डिटेल में नहीं पढ़ाया जाता। इसमें आपको ज़्यादा से ज़्यादा जो क्वेश्चंस हैं वो कवर करवाए जाते हैं डिटेल में, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड के साथ इस वीडियो को शेयर करना है। सो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, ताकि इस तरह की जो डिटेल में वीडियोस होती हैं उनको आप बिल्कुल भी मिस ना कर पाएँ। सो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सब्सक्राइब करने के साथ साथ आप बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लें, इस तरह की जो डिटेल में वीडियोज़ होती हैं उनको आप सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। So thanks for watching, take care, good bye, God bless you all, keep supporting Wifi Education.